नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ पे स्टाफ नर्स की वैकेंसीज आ चुकी हैं और अब की बार ये वैकेंसी रहने वाली है NHM जींद डिस्ट्रिक्ट की। ठीक है, कितनी क्या कुछ वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, वो सब चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। आप लोगों को पता ही है कि एनएचएम की जो भी वैकेंसी होती है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस्ड होती हैं। ठीक है, यानी कि रेगुलर यानी परमानेंट वैकेंसी नहीं होती है, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी ये होती है। और अगर हम लोग बात करें यहाँ पे स्टाफ नर्स की वैकेंसी के रिगार्डिंग, तो सीरियल नंबर 11 पे यहाँ पे टोटल 15 वैकेंसीज हैं स्टाफ नर्स की। एज का क्राइटेरिया क्या रहेगा, 18 से 42 साल के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तेरह हजार पाँच सौ रुपये आप लोगों को स्टार्टिंग में पे स्केल मिलने वाला है। इसके 5 साल के बाद जो ये ग्रेड पे वगैरह है ये भी आप लोगों को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी है तो इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सटेंड होता रहता है। ठीक है, और इसके अंदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो बीएससी नर्सिंग और जो जीएनएम फ्रेशर कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं, बट आपके पास हरियाणा का नर्सिंग का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। ठीक है, और मैट्रिक के अंदर हिंदी या संस्कृत में से कोई भी एक सब्जेक्ट यहाँ पे होना चाहिए। और इसके एग्जाम की बात करें तो 3/2/2023 को इस, इसका एग्जाम होने वाला है। इसके बाद कुछ कंडीशंस यहाँ पे दे रखी हैं, वो आप लोग भी पढ़ सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर अपने टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप लोगों को ये पीडीएफ मिल जाएगी, तो ग्रुप को आप लोग जरूर ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, अगर हम लोग बात करें इसकी लास्ट डेट की, तो यहाँ पे 30 जनवरी 2023, इससे पहले पहले आप लोगों को फॉर्म अप्लाई कर लेना है। टाइम रहेगा 3 बजे से पहले पहले। ठीक है, यानी कि 30 जनवरी 2023 के 3 बजे से पहले पहले आप लोगों को जो फॉर्म है वो अप्लाई कर लेना है। जो कैसे फॉर्म अप्लाई करना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। एनएचएम का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप लोगों को फिल करना है और जो जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो आप लोगों को साथ में लगाने हैं। ठीक है, पासपोर्ट साइज की फोटो, टेंथ ट्वेल्थ और जो जीएनएम बीएससी जो भी डॉक्यूमेंट है। दूसरी चीज, जो जितने भी आपके डॉक्यूमेंट है वो लगाने हैं। ठीक है, इसके बाद जो यहाँ पे जो जींद डिस्ट्रिक्ट की वैकेंसी है, तो हालांकि आप लोगों को पता ही है कि जो जींद डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट हैं सिर्फ उनको ये फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। हालांकि ऐसे एलिजिबल सभी कैंडिडेट हैं, बट जींद वाले को प्रेफरेंस यहाँ पे मिलने वाली है। और वो प्रेफरेंस कैसे मिलेगी, अगर आप लोग जींद डिस्ट्रिक्ट के हो तो आपको मिनिमम 3 आईडी साथ में लगानी है जिसके अंदर एड्रेस मेंशन हो, गवर्नमेंट आईडी। ठीक है, क्या क्या आईडी है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे लास्ट में दे रखा है।
ठीक है, ये यहाँ पे टोटल सात आईडी दे रखी है, इसमें से कोई भी तीन आईडी आप जरूर लगाएं फॉर्म अप्लाई करते टाइम। ठीक है, फिर आप लोगों को जो लोकल वेटेज, जो लोकल एरिया वेटेज है वो आप लोगों को मिल जाएगा। मिनिमम बीस मार्क्स ये होते हैं और उसका क्राइटेरिया यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, ये आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोगों को ये बेनिफिट मिलने वाला है जींद डिस्ट्रिक्ट वाले कैंडिडेटों को। और यही है, यही कहूंगा कि जो जींद डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट है वही इस फॉर्म को अप्लाई करें। अदर डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट है वो यहाँ पे उनके चांसेस बिल्कुल रेयर ही होते हैं लगने के। ठीक है, तो ये सब चीजें मैंने आप लोगों को बता दी, लास्ट डेट बता दी, कैसे अप्लाई करना है वो बता दिया, एग्जाम डेट बता दिया। और ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो और अपने जो टेलीग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनसे आप लोग जरूर जुड़ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।